नमस्कार, मैं सुशीला राय डिमरी, Roz ki Rasoi में आपका स्वागत है। दोस्तों, पनीर और टोफू की सब्ज़ी तो हम अपने घर में बनाते ही हैं, पर क्या आप जानते हैं कि पनीर और टोफू एक जैसे नहीं हैं? इसी के बारे में कुछ बातें बताऊंगी। दोस्तों, पनीर से बने अलग-अलग व्यंजनों का स्वाद सभी को बहुत अच्छा लगता है, जैसे मटर पनीर, शाही पनीर, पनीर कोफ्ता, पनीर मलाई आदि। इसी तरह टोफू के भी व्यंजन बनाए जाते हैं, जो दिखते तो पनीर जैसे हैं, पर वास्तव में वह पनीर नहीं होता। दोस्तों, टोफू को सोयाबीन के दूध से बनाया जाता है। यह एक प्रकार से दही होता है, जिसे सोया दूध में कैल्शियम और मैग्नीशियम नमक की मदद से लिक्विड से सख्त आकार में बदला जाता है। यह सारा प्रोसेस मशीनों द्वारा सोयाबीन के दूध से किया जाता है। बाद में इसे खांचे या ब्लॉक में डालकर आकार दिया जाता है। टोफू शाकाहारी होने के साथ प्रोटीन का बहुत अच्छा साधन है। दोस्तों, अब बात करते हैं पनीर की। पनीर को गाय, भैंस या बकरी के दूध से तैयार किया जाता है। पनीर को मट्ठे में से दही के रूप में निकालकर दबाकर सुखाया जाता है। इसके बाद इसे भी किसी बर्तन या ब्लॉक में दबाकर रखा जाता है, तब जाकर पनीर तैयार होता है। पनीर की खोज सबसे पहले भारत में ही हुई थी। पनीर भी शाकाहारी व्यंजन है। दोस्तों, पनीर और टोफू दोनों ही सेहत के लिए काफ़ी अच्छे हैं। वैसे अगर आप वजन कम करना चाहते हैं तो टोफू अच्छा विकल्प हो सकता है, क्योंकि इसमें प्रोटीन अधिक और कैलोरी कम होती है। और अगर आप अपनी सेहत में सुधार चाहते हैं तो पनीर आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि इसमें सभी ज़रूरी पोषक तत्व आपको मिल जाते हैं। एक ख़ास बात यह है कि इन दोनों में कि टोफू का इस्तेमाल हम वेज और नॉन वेज दोनों तरह की डाइट में कर सकते हैं। वैसे ये आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है कि आप इसे किस तरह खाना पसंद करते हैं। वहीं पनीर का इस्तेमाल सिर्फ वेज खाने में ही किया जाता है, क्योंकि यह दूध से बना प्रोडक्ट है। दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। I hope कि कुछ नई बातें आपको ज़रूर पता चली होंगी। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching Roz ki Rasoi.